जान मुखबबत और स्यासत में सब जाईस है हर लेडर दूसरे लेडर की जगा देने के खाब देखता है और यही खाब मेरे ससुर चौधरी अकपर ने भी देखा कि मेरे डैडी अपनी पार्टी उनको देकर खुदी स्यासत से गाईब हो रहे हैं और इस पार्टी की बाग डोर संबालने के लिए मेरे ससुर चौधरी अकपर को कितनी भाग दोर करना पड़ी है वही आप इस एपिसोड में देखेंगे दो बड़ी स्यासत दानों की एक्टिंग का मुकाबला आईए देखते हैं जिसके रस्ते हैं सब उंचे नीचे सारे देख संबल के जलतू थोड़ी हिम्मत और बना गरच नवा ये बातल है ये इंदेना गबना सुसरिल्ला सुसरिल्ला जी हाँ देखो ये है सुसरिल्ला अब तो अखबार में भी खबरें नहीं रहे चौद्री साब ये सब खबरें ही तो है हाँ जी हाँ जी कहा है खबरें जी चौद्री साब का जिकर होता तो खबर बनती ना शौकी तुम्हें पता है बड़ा सियासतदान बनने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या है हाँ जी पता है जी बड़ा सियासतदान बनने के लिए जरूरी है सियासत में आना नहीं खबरों में आना चौदरी साब कल तो आपकी तस्वीर छपी थी वो गरीब की मदद करते हुए गरीब तो ऐसा लाया करो कि लगे मैं उसकी मदद कर रहा हूँ कल जो तुम गरीब लाये थे वो लग रहा था कि वो मेरी मदद कर रहा है बाबा अला की दाथे तेरा इकबाल मुन दोएगा मेरा इकबाल? शौकी से बताओ मेरे बेटे का नाम इकबाल नहीं कामरान है अल्या अल्या की नाम पे देएगा फकीर तुझे जावा देवेगा एक तो मैं बाबा नहीं और दूसरा मुझे तेरी दवा की जरूरत नहीं मेरा बेटा खुद डॉक्टर है और ये जो दवा दे रहे मैं तुझे बिमार नजर आता हूँ अरे ते समझने रहे बाबा ते कुछ सियास्तदान है ना हाँ और चौदरी साथ उन सब सियास्तदानों से बड़े सियास्तदान है जो इन से छोटे सियास्तदान है चौदरी साथ तमाम एलेक्षिनों में और तमाम इम्तिहानों में साकिन्ड डिवीजिन आते हैं अरे सो रॉपय का नोट दखा फिर देख कैसे पश्ट मीं चलाते है चौदरी साथ इसको सो रॉपया देने की तस्वीर खींच के अखबार में देंगे चौदरी अकबर की गदागरों को रोजगार महया करने के सिल्सले में मोहिम हाँ बई रेडियो हाँ जी हाँ जी ना ठैरो रंगीन है ना जी चौदरी साब रंगीन तस्वीर आएगा वो शौकी ये तो खमलावर बो रहा है अरे जितनी थोटिया खावेगा इतना बड़ा लीटर पड़ेगा ओहो फकीर साब नोट यू सामने करें के लगे चौदरी साब हजार का नोट दे रहे है अच्छा गरीब साब वह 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 फकीर वह ये तस्वीर खेचवाने के बज़ाए बाग क्यों गया है और चौदरी साब वह कहा रहा था मैं मौडलिंग के ज्यादा पैसे लेता हूँ अबबा जी नाश्ता लगा दिया है यह अफरीका के तो उसे है अबबा जी जरा से जल गय है तो और तो उस लाओ ना जो इतने जले ना हो दूसरे इतने जले नहीं है इसे ज्यादा जले मैं खाले अबबा जी इससे नजर नहीं लगती तो चौदरी अक्पर साब बोल रहा हूँ क्या लेकिन ये मलक खादम के दौरे की इतला हमें तो नहीं मिली अमरीका का दौरा या बरतानिया का क्या बीमारी वाला दौरा मलक की जहान को खत्रा है क्या वा डैडी को हेलो क्या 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 मैं अभी आ रही हूँ चौदरी साब तानिया बीबी बता रही है क्या मलक साब की जान को खत्रा है चौदरी साब आपको भी जाना चाहिए हो सकता है वो ना बचे पैलकुल इनसान को ना उमीद नहीं होना चाहिए जो चौदरी साब आई ना आई हो जाने पीछो बेका डैडी डैडी आप ठीक तो है ना डौक्टर को बुलाया दो चार काम अधूरे छोड़े थे, सोचा, पूरे कर लो अधूरे कौन से काम ड़डी? बहुत तिन चार अख़बाराग थे, उनके इंटर्विउस अधूरे थे, सोजा पूरे कर दो हम तो बड़ी उमीद लेके आये थे, आप तो बिलकुल ठीक है ये, मेरा मतलब है के बचने की उमीद, टेस्ट के बाद ही पता चलेगा क्या नाम है आपका डैडी, आप रेस्ट नहीं करते, आपको तो सियासे से रिटाइर हो जाना चाहिए दिखा बहु ने कितनी सियानी बात की है, आप इसकी कोई बात नहीं सुनते बाशा, चौदरी साब के लिए कुछ पीने को ला पीने के लिए? ओ ना जी ना, हम पीने वाले नहीं हम सिर्फ काने वाले सियासतदान है चौदरी साब के लिए दूद लाएं जी, शैड डाल के और दो गिलास, एक गिलास मेरे लिए, चौदरी साब का मीठा चेक करने के लिए ले आओ बाई, ले आओ यह रहे जी दूद्ध यह पैस का दूद्ध है डब्बे का नहीं वह इसमें तो मक्ही है वो यह शैद की होगी शैद बुना रहे थी मैंने डिस्ट्रप करना मुनासिफ नहीं समझा क्या नाम है आपका पाथशा तुम अभी तक यही खड़े हो रिपोर्ट्स लेके नहीं आए मैं जा रहा हूँ वो जी सुनाय जी के डॉक्टरों ने आपको जवाब दे रही है जोद्री साब को डॉक्टर जवाब नहीं देते जब भी फोन करते हैं कोई डॉक्टर जवाब नहीं देता जो इसा मैं शर्मिन्दा हूँ कि आप से मेरी रिष्टेदारी है क्या मतलब मतलब ये के इतना करीबी रिष्टा है मैंने आपकी कद्र ना की आप हीरा है हीरा शुक्रिया मैं अगर किसी आपके काम आ सको तो मुझे जरूर बताईए टांगों में बहुत दर्द है जरा दबा दे चोदरी साफ दबाने वाले सियासतदान नहीं है कर्जे पलाट और कभी किसी की गर्दन वगएरा नहीं दबाई आप अगर अपने अहम स्पोर्टरों की डिस्टें मुझे दे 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 तो बड़ी महर्बानी हो डाधि, अबड़ी अँद you डाधि आपकी रिपोर्ट्स इस रिपोर्ट की मताबिक तो मैं चंड घडियों के लिए जिंदा हूँ मेरा पेला मालक पुछ चंड घड़ियों के लिए जिंदा था वो सोने के गड़ियां थी, उसमें हीरे लगवे थे तानिया बेटी जी डैडी मेरी ये खाइश है आखरी खाइश मेरी खाइश है कि मैं लाइफ प्रेस कांफरेंस करूँ मैं इस प्रेस कांफरेंस में इस बात का इलान करता हूँ कि मुझ में और चौधरी अकबर में कोई फर्क नहीं है हम दोनों अपनी पार्टियां जम कर रहे हैं और एक पार्टी बना रहे हैं हम दोनों सियास सल्टानों में से एक हमेशा के लिए सुब्रदोश हो रहा है और दूसरा दोनों पार्टियों का सरपरा हो का क्यों चौदरी साथ हाँ जी इसलिए मैं इस बात का एलान कर रहा हूँ कि मैं हमेशा हमेशा के लिए सियासे से सुब्धोश यानी अलहदा हो रहा हूँ और आज के बाद चौदरी अकबर इस हलके के ताहयाद बिला मुकाबला M.P.A होंगे मैं क्राउट से गुदारिश करता हूँ कि नारे बादी से परहेश करें क्योंकि बाद बड़ी आहम हो रही है दोस्तों कहते हैं कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता दिल मगर मेदा तो होता है फिर भी सियासत में बड़ा लीडर हजम नहीं होता आज मेरी अजमत का इतराफ मलक खादम ने किया है तो इसकी वज़ा ये है के मलक खादम एक अजम सियासत दान है इसमें बड़े बड़े काम किये जैसर उनों ने ये किया है मलक खादम जिन्दाबाद मलक खादम जिन्दाबाद चौदरी साब चौदरी साब आपकी तबियत तो ठीक है आप मलक खादम जिन्दाबाद के नारी लगा रहे हैं मैं तो लाइव प्रेस कानफरेंस कर रहा था मलक खादम ने मुझे अपना लीडर मान लिया था क्या वो खाद था चौदरी साब सुबा के खाद सची होते हैं मैंने भी एक सुबा खाद देखा था कि जिन्दगी में कभी इज़त वाला मकाम नहीं मिलेगा तब से आप क्या मुलाजिम हूँ है इसे क्या अच्छा खाद था वकीर आता है फिर मलक खादम की बिमारी की खबर आती है फिर मैं उनके हाँ जाता हूँ फिर लाइव प्रेस कानफरेंस और मैं नमबर वन लीडर चौदरी साब पूरे अखबार में खबर ही कोई नहीं आई ये बात कहीं सुनी सुनी लगती है हाँ खाब में हुई थी फिर बेल होती है फकीर आता है वा फकीरान है बनाता तब दिखर दे बाबा फकीर दुआ देगा सौकन ओड दिखा दे बाबा यही सब खाब में था यही फकीर था इसको मैं सौ का नोट दूँगा तो यह मुझे तीन दंडे मारेगा और दौा देगा अच्छा जी हाँ फकीर साब आपके पास दंडा है ना हाजी है ना कुट्या के लिए रख्या हुआ है क्या बंदों के लिए अलागिशन नहीं गया है यही बाबा भाबा फकीरा के साथ में जाखिना कर अच्छा है यही फकीर है यही यह लो सौ का नोट लेल और मुझे मारू दंडे यह बाई बे, आप नहीं लोग है, आपने हम दंडे बारे, अरे मारे आतर लोट जावागा है यार दोसों लेलो, डंडे ही तो मारने है, क्यों जोदरी साफ सिरफ तेन दंडे है हाँ, हाँ, अधे बाबा, एक बाई सुने, तु मेरे से मार के उखा रहा है, तु साधी सुता नहीं है जाती करो, बारो डंडा यह बाबा, बने बाप करते है यार, अपना सौर पागा रोट रख और बुझे तूसरे किसे चक्कर मेना पसा क्या हो था बदी? एक बदी, बेटा, मेरे से कार यह देखो और यह जाने सोर पर दे ले और मने डंडे मार कुछ नहीं बेटा, तुम जाओ किचन में जाके तोस्ट जलाओ जाओ ने बेटा, यह रंज की बाते हैं कार जा रहे हो, यार दोसो ले हो, तीन सो ले दो, चलो चार सो सही, तीन डंड़ी तो मारने हैं यह तबह पागन हो, और फिर मही पागन हो भाई ओ भाई, ओ धीर साथ, और यह आप पैसे लेने, डंड़ी तो मारने है अबाजी को तो जहनी बिमारी लगती है, गामरान भी नहीं है या लग, एक, दो अब जले हुए तोस खाएंगे फिर मलक की बिमारी का फून आएगा चोधरी साब, अगर तोस जले हुए ना हुए तो फिर तोस तोस तो जले हुए है जी वह अबाजी बिटा यही बात तो मुझे तुमारी पसंद है कि तुम्हेशा तोस जला देती हो, जीती रहो और तोस जलाती रहो स्वरी अबाजी, मैंने देखानी मुझे सगलती होगी ने, ने, अबे एव, वह ले गई मैने खाने थे अबाजी, मैं आपको ले ताजे तोस बना के लिए तोस जी क्या बताएं आपको, चौदरी साब ने जले हुए तोस ही खाने थे वो क्यों? बड़ा लीडर बनने के लिए ये जरूरी है, बताओ ना शौकी जी, वो वो गरीब क्या खाते हैं जी वो जब तक लीडर खुद नहीं खाएगा तो पता कैसे चलेगा गरीब आपके मसाहिल का अच्छी तरह जले हुए दोस्त के क्या हो ओ, पुट शौकीन अहाँ जी दूसरा तो उस चुरुत कर लिया है अपी तक फून की बेल नहीं बची जा देखो जाके फून की तार भी तुम्हे जल गई अच्छा जा ये तो फून ही खराब पड़ा हुआ है क्या करें? कुछ करो अच्छा अबाजी दवाई लादू आपको कामरा तो है नहीं मैं भी जहनी मराज की डॉक्टर हुआ क्या ओ गेंटी बच गई भाई गेंटी बच गई हलो क्या मलक घादम को अजानत अठै रियली शौकी हो गया मलक घादम को बड़ा आपसोस हुआ है वेटा डैडी को हुआ हुआ देखो चलते से फोल को हलो मेरे डैडी को किस दुश्मन की बद्वा लगी है किसी दुश्मन की नहीं लगी इनके दुश्मन की बद्वा क्या कभी दुआ कभो नहीं हैंसी भी कोई बात नहीं है मलक साहब आपको बहुत याद किया करेंगे यह मेरा मतलब है के बहुत याद करते हैं हम आपको आपकी बहुत मेरबानी आप अपनी फराकत में से कुछ टैम निकालकर तश्रीफ लाएं ओजी चोधरी साहब तो सुबह से तयार होके इस बात का इंतिजार कर रहे थे यह वह ग्लास दूद बाज़ा मैं चोधरी साहब के लिए दूद लाओ रहा यह लेंजी दूद यह टप्पे का नहीं भैंस का है पच्छोई साहब दूद में तो मक्खी ही नहीं है इसमें मक्खी डाल के लाओ यह तो मक्खी के बगार है अबियत मेरी खराब है मगर बातों से आपकी लग रही है सान्मिया मेरे खाल है तुम्हारे सुसर कर दमाग पुचल गया है लेकिन खैर इससे यह मालूम हुआ कि इसके पास दमाग है अच्छोई मैंने कामरान को बताया है सुबह से यह अजीब गरीब हरकते कर रहे है फकीर को कहते हैं मुझे धंडे मारो फिर मुझे कहते हैं कि जले वे दोस्त खिलाओ और आप दूद में मक्ही बाशा अगर चोधी साब को दूद में मक्ही पसंद है तो डाल के ला दो ला मक्ही किस रंग की होने चाहिए उमर, कद और साइज भी पता दे सुमंदर की मक्ही डाल लाओ जाओ यार साथ इसी मक्ही डाल के ले जाओ साथ इसी मक्ही मक्ही है इदर दो अब तुम जाओ और जाकर रिपोर्ट ले कियाओ ओ हाँ, यह तो मैं भूली गया था चेक कर लें के मक्ही किसी और हलके की तो नहीं, क्या नाम है आपका जारों, अब ही गया जारों, अब ही गया चौदरी साब अब क्या होगा अब रपोर्ट आएगी कि मलक नहीं बचेगा फिर लाइफ प्रेस कांफरेंस और फिर मैं दो पार्टियों का सरवरा देखा चौदरी साब आपने मेरी कोशिशों का नतीजह तेरी कोशिश नहीं मेरे खाबों का नतीज़ आ है अब पता चला के दुनिया पर लोग जो कुछ हासल करते हैं वो खाब देखके हासल करते हैं हाँ, चादरी साब मुझे भी वैसे बड़े खाब आते हैं पर आप सोने ही नहीं देते हैं जी बे चलो, रपोर्ट आने से पहले मुझे दबाना भी है मलक की पार्टी दबाना है मैं टांगें दबा रहा था जब रपोर्ट आई थी अचा आई दबाई चलो डैडी, अब आपने काम नहीं करना हूँ काम करना होता तो सियासत में क्यों आता अला परे सब ठीक हो जाए सब ठीक हो सकता है मगर तुमारा सुसर नहीं हलो हाँ, अच्छा, ओके बाद्चाने का है रपोर्ट ठीक है अलिक साब वो अलिक साब वो अच्छाने को शौकी बता है नहीं वो जी जरा अपनी तांगे सीधी करें जी चौदरी साब ने दबानी है ये? नहीं, नहीं, नहीं ये मेरा हक बनता है बलके मैं दबाओंगा बस अगर दमाना ही है तो जरा आष्टा आष्टा दबाएए आप फिकर ना कहीचिए जिनाप शौकी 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 बता करो मुफीता क्रपोड लेकर नहीं मैं थाक क्या हूँ अजी अलिक साब आपकी तो बिमारी का सुना था लेकिन यहां तो आपका रीफ आपकी तंगे दुपा रहा है ये ये तो खाब में नहीं आया था जर्मिलिस्ट है जी किसी और जगा बिजी होगा वे इसने तो तस्वीर बना लिये अब क्या होगा खाब आपने देखा है लिए आप बता है अच्छा मलक साब फिर आप से मुलागाद होगी खुदा हाफिस लोजी रिपोर्ट आगई है क्या नाम है आपका मलक साब बहुत दुख हुआ इस रिपोर्ट का आपको दुख ही होना था शुक्रिया आपने गलत नहीं समझा अब आपके पास वक्त कम है अपनी आखरी खाहश बता दीचे बलके ना बता ये मुझे सब मालूम है सब जानता हूँ मैं मैं जाके प्रेस कानफरेंस का इंतजाम करता हूँ जिसमें दोनों पार्टियां जम हो जाएंगी और एक लीडर पार्टी से दस्तबरदार और दूसरा है खुदाफिस मैं इस प्रेस कानफरेंस पे इस बात का एलान करता हूँ कि मुझमें और चौदरी साफ में कोई फर्त नहीं है, हम दोनों एक हैं, क्यों चौदरी? हाजी, ऐसे ही था खाब हो हम दोनों अपनी पार्टियां जम करके एक पार्टी बना रहे हैं, क्यों चौदरी? हाजी, हम में से एक सियासेदान आज से अपनी पार्टी से सुब्दोश हो रहा है और दूसरा सियासेदान दोनों पार्टीयों का सरबरा होगा क्यों चौदरी साफ हाजी, हाजी मैं इस बात का एलान करना चाहता हूँ कि आज से बीमारी की वज़ा से चौदरी अकबर सियासेदान रिटायर हो रहे हैं अब इनकी पार्टी का सरबरा भी मैं ही हूँगा क्यों चौदरी साफ है? नहीं, नहीं, यह जियाती है, यह गलत बात कर रहे है बंदो में मेरी बात हुने बात है, मैं बात कर रहे है